नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे वीडियो के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त Sandeep Swami और आप देख रहे हैं helping hand help for betterment. दोस्तों, अगर आप अपने पीएफ की केवाईसी करते हैं तो वहां पर आपका रिजेक्शन आ जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि वहां पर आपको क्या क्या सावधानियां रखनी होगी, किस तरह से आपको प्रोसेस कंप्लीट करना होगा ताकि आप रिजेक्शन से बच सके। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट देखिएगा। वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को LIKE और चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। वीडियो शुरू करते हैं।
इसके लिए सबसे पहले तो आपको यूएन के ऑफिशियल पोर्टल पर आना रहेगा, वहां पर आपको लॉगिन करना रहेगा। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आने वाला है। इसका जो ऑफिशियल लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, जहां से आप डायरेक्टली इस पोर्टल पर आके लॉगिन कर सकते हैं। यहां पर आने के बाद में आपको मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है, केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपकी केवाईसी कंप्लीट है तो आपको यहाँ पे बैंक के अंदर, पैन कार्ड के अंदर और आधार कार्ड के अंदर केवाईसी अप्रूव्ड दिखाई देती है। अगर आपको यहाँ पर रिजेक्टेड का ऑप्शन दिखाई देता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रिजेक्टेड का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्यों दिखाई दे रहा है वो भी आप यहाँ पर रिमार्क में देख सकते हैं, नेम मिसमैच। अगर आपके सामने भी इस तरह का कोई एरर आता है तो इसको आपको किस तरह से ठीक करना है, किस तरह से आपको ये केवाईसी कंप्लीट करनी है, तो इसको सबसे पहले तो आपको केवाईसी को कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे बैंक, पैन और पासपोर्ट का ऑप्शन दिखाई देता है, जिसके अंदर से अगर आपकी बैंक के अंदर एरर आ रहा है, रिजेक्शन आ रहा है, तो आपको यहाँ पे बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको एक नए Bank account की डिटेल सबमिट करने देती है, जिसके अंदर आपका सेम नाम होना चाहिए। तो आप सबसे पहले तो यहाँ पे बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बैंक के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है, जहां पर आपको Bank account की डिटेल सबमिट करनी है, जो कि आप यहां पर देख सकते हैं कि अकाउंट नंबर आपसे मांगा जा रहा है, वहां पे आपको अकाउंट नंबर देना है। सेम कंफर्म अकाउंट नंबर के ऑप्शन पे आपको सेम अकाउंट नंबर वापस से एंटर करना है। उसके बाद में आपको आपके बैंक का I F S C code है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। जैसे ही आप अपने bank I F S C code enter कर देते हैं उसके बाद में आपके सामने वेरीफाई I F S C का एक ऑप्शन दिखाई देता है, उस पर आपको क्लिक करना है। वेरीफाई I F S C के ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो bank I F S C code है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद में आपको आपकी बैंक की ब्रांच का नाम और आपके बैंक का नाम आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिल जाता है। इसके बाद में आपको नीचे I agree के ऑप्शन पे क्लिक करना है, चेक बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद में आपको वापस से सेव के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप चेक बॉक्स के ऑप्शन पे क्लिक करके सेव के बटन पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन होता है, जहां पर आपकी जो बेसिक डिटेल है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जिसको कि आपको क्रॉस चेक कर लेना है। उसी के साथ में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी सेंड किया जाता है, जो कि आपके यूएन के साथ में रजिस्टर्ड और आधार कार्ड के साथ में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आता है। वो ओ टी पी आपको यहाँ पर एंटर करना है। अगर आपके आधार कार्ड के साथ में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर नहीं है, या फिर आपके आधार कार्ड पे और या फिर आपके जो यूएन है दोनों के अंदर अलग अलग मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, तो आपको यहाँ पे वापस से एरर देखने को मिल जाता है। तो दोनों मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर दोनों जगह पर सेम आपको यहाँ पर रखने होंगे। तो ओ टी पी जैसे ही आपका यहाँ पर आ जाता है उसके बाद में आपको वापस से सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे आपका जो ओ टी पी एंटर कर देते हैं उसके बाद में आप जैसे ही सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन आता है, bank account number verification is under process, please wait. तो इसके बाद में आपको क्या करना है, फोर टू फाइव डेज के लिए वेट करना रहता है। उसके बाद में आपको वापस से आना रहता है। आपकी जो रिक्वेस्ट है नीचे आपकी पेंडिंग दिखाई रहती है, पेंडिंग फॉर अप्रूवल। चार से पाँच दिन के बाद में जब आप वापस से यूएन के पोर्टल पर लॉगिन करते हैं, वापस से आपको मैनेज के ऑप्शन पे आना है, केवाईसी के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी जो केवाईसी है वो यहाँ पे अप्रूव्ड हो चुकी है, आपका नया अकाउंट नंबर आपका यहाँ पे ऐड हो चुका है, अप्रूव्ड का मैसेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से आप घर बैठे आपकी जो बैंक की केवाईसी है रिजेक्शन अगर हो चुकी है तो उसको आप यहाँ पे अप्रूव करवा सकते हैं। पुराना रिजेक्शन का जो अकाउंट नंबर था वो आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं, दोनों डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो इस तरह से आप आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से आपकी जो बैंक की केवाईसी है उसको कंप्लीट कर सकते हैं पीएफ अकाउंट के अंदर, और आपका जितना भी पीएफ का अमाउंट है उसको आप विड्रॉल करा सकते हैं, जितना भी आपका पेंशन का अमाउंट है उसको आप यहाँ पे विड्रॉल करा सकते हैं। कई बार क्या होता है, आपके Bank account के अंदर और आपके आधार कार्ड के अंदर और आपके पैन कार्ड के अंदर सेम नाम आपका होता है, फिर भी आपका यहाँ पर रिजेक्शन देखने को मिल जाता है। तो इसके अंदर आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है, ये यूएन का प्रॉब्लम है, यूएन के पोर्टल का प्रॉब्लम है। आपको यहाँ पर नया अकाउंट नंबर ही ऐड करना रहता है, उसी के बाद में आप इसको अपलोड करवा सकते हैं।
तो दोस्तों पीएफ केवाईसी से संबंधित ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो को LIKE कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में SHARE कीजिएगा ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सके। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को अब तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE करें, घंटे के निशान को दबाएं ताकि हमारे आने वाले इसी तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।